तो वी हैव क्वेश्चन here कि हमें एंगल बताना है दो फोर्सेस के दरमियान में, और हमें कंडीशन गिवन है कि दोनों की दोनों फोर्सेस का मैग्नीट्यूड एक दूसरे के बराबर है और साथ ही साथ जो मैग्नीट्यूड है उनके रिजल्टेंट फोर्स का या रिजल्टेंट का वो बराबर है दोनों में से किसी एक के मैग्नीट्यूड के, क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड आपस में बराबर है तो कोई से भी एक के आप बराबर ले लें इसको तो रिजल्टेंट भी उसी के बराबर है। इनके दरमियान जो है वो हमें एंगल बताना है। तो इस सवाल को सबसे पहले जो इसका डेटा हमारे पास है हम उसको लिख लेते हैं, मगर उस सवाल को समझने के लिए पहले हम ज़रा इसकी डायग्राम बना लेते हैं। यहाँ पर हम बहुत ही आसान सी डायग्राम बनाएंगे, कोशिश करेंगे कि आसान सी डायग्राम जो हम यहाँ पे क्रिएट करें। एक हो गई फोर्स आपकी एफ वन, एक हो गई आपकी फोर्स एफ टू, इनके दरमियान एक एंगल है थीटा, जिस एंगल की बात हो रही है यही हमारा हमें रिक्वायर्ड है, और ये आ गया हमारा रिजल्टेंट, राइट। अब जो क्वेश्चन है वो बेसिकली ये है कि हमारे पास कि सबसे पहली बात जो गिवन फोर्सेस हैं एफ वन और एफ टू, उनका मैग्नीट्यूड आपस में बराबर है, Vectors बराबर नहीं है, मैग्नीट्यूड बराबर है। So that's why no arrow no nothing, आपने इसको बराबर लिख दिया। इसको हम बराबर ले लेते हैं किसके, एफ के, क्योंकि दोनों बराबर हैं, राइट। जो हमारी रिजल्टेंट है इन दोनों का वो आर है और वो भी एफ के ही बराबर है। ये इस क्वेश्चन में यहाँ पर गिवन है, resultant is also equal to the magnitude, right. और हमें मालूम करना है थीटा, मगर थीटा आर का रिजल्टेंट का एंगल नहीं है, बल्कि थीटा एंगल है इन दोनों Vectors के दरमियान का एंगल। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। So our solution will be, हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम यहाँ पर सिंपल मेथड लगाएंगे बाय वेक्टर एडिशन, और वेक्टर एडिशन कौन सा वाला, rectangular component method. Vector addition rectangular components method, component short में लिख दिया है but should write it whole component method, right. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फॉर कंपोनेंट्स, ठीक है, हम सबसे पहले कंपोनेंट्स मालूम करेंगे हमारे Vectors के। ऑब्वियसली हमें कोई वैल्यूज गिवन नहीं है तो हमारे पास फाइनल आंसर नहीं आ सकता नंबर्स की फॉर्म में, बट हमें एक इक्वेशन जो है वो मिल जाएगी। F one x is equals to F one cos theta one. F one F के बराबर है, राइट, एफ वन एफ के बराबर है। थीटा वन, थीटा वन तो हमारे पास है नहीं, क्योंकि हमने जो कंसीडर किया और जो हमने यहाँ पे वेक्टर बनाया उसके मुताबिक इसकी वैल्यू जीरो है, इसके एंगल की वैल्यू जीरो है, क्योंकि हमें इन दोनों के दरमियान का एंगल जो है वो निकालना है। So it will be cos zero degree. So F one X की वैल्यू हमारे पास आ गई है सिंपली एफ, राइट। और इसका दूसरा एंगल भी ऑब्वियसली नहीं होगा, दूसरा कंपोनेंट इसका नहीं होगा, तो हमें उसकी भी नीड नहीं है। मगर हम यहाँ पे एफ टू एक्स निकालेंगे। एफ टू एक्स बराबर होगा F two cos theta two, right. So F two F की जगह पे, एफ टू की जगह पे एफ, एफ टू की जगह पे हमारे पास यहाँ पर फिर से आ गया एफ, और ये एफ कॉस थीटा, बिकॉज हमें एंगल नहीं पता इन दोनों के दरमियान, तो इन दोनों के दरमियान हमने एंगल मालूम करना है। तो हमारा एफ टू एक्स बराबर हो गया यहाँ पे किसके, एफ कॉस थीटा के, right. Now next thing, F one Y, F one Y is equals to F one sine theta one, तो थीटा वन तो हमारा जीरो डिग्री है, so F one sine zero, sine zero degree zero होता है, so F one Y is equals to zero. Similarly F two Y is equals to F two sine theta two, तो same scenario, theta two is basically the theta. We have F two, sorry not F two, यहाँ पे टू राइट नहीं होगा, it will be F sine theta, right. तो हमारे पास यहाँ पर कंपोनेंट्स की वैल्यूज आ चुकी हैं। डिड द कंपोनेंट वैल्यूज या कंपोनेंट का हमने जो है फॉर्मूला निकाल लिया है अलग-अलग कंपोनेंट्स का। अब हम इनको कंबाइन करेंगे, तो कंबाइन करने का मतलब ये है फॉर कंपोनेंट्स ऑफ आर, यानी कि रिजल्टेंट के कंपोनेंट्स अब हम निकालेंगे। तो fair enough, easy, R X is equals to F one X plus F two X, तो R X is equals to F one X F है प्लस एफ टू एक्स हमारे पास कितना, सॉरी एफ टू एक्स हमारे पास कितना है, एफ कॉस थीटा। अभी हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, अभी हम इसको कुछ सॉल्व नहीं करेंगे। और R Y, R Y is F one Y plus F two Y, right. F one Y zero है, F two F sine theta के बराबर है, तो R Y is equals to zero हम राइट कर लेते हैं ताकि हमें समझने में आसानी हो कि इसकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो थी। सो आर वाई हमारे पास आ गया है F sine theta. So we got R Y and R X. अब क्या करेंगे, अब हम लगाएंगे यहाँ पे बाय सो हमने यहाँ पर दोनों के दोनों कंपोनेंट्स निकाल लिए हैं। अब हम निकालेंगे फॉर थीटा, मगर थीटा कौन सा है, बिटवीन फोर्सेस। ये वो वेक्टर जो Vectors हमें गिवन थे ये उनके दरमियान का एंगल है। इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा बेसिकली मैग्नीट्यूड आर का। तो आर का मैग्नीट्यूड होता है R is equals to R X का स्क्वायर प्लस आर वाई का स्क्वायर, और इसी के लिए हमने ये दोनों चीज़ें फाइंड आउट की थी। तो इसकी हम वैल्यूज़ यहाँ पे पुट कर देते हैं। R is equals to under root R X square plus R Y square, right. तो आर एक्स की वैल्यू हमारे पास है F plus F cos theta plus R Y की वैल्यू हमारे पास एफ साइन थीटा, और इसके ऊपर दोनों के ऊपर आ गया simply square. So R will become under root F square plus two F square cos theta, right. A square plus B square का होल स्क्वायर का हम फॉर्मूला यहाँ पर खोलेंगे, A square plus two A B plus B square, it will be F F square, it will be F square cos square theta, right, और plus this is a single thing, single term, F two square sine square theta, right. तो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे इसको माइनर सा सॉल्व करेंगे और हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है कि क्या क्या चीज़ें जो है वो सिमिलर हैं। ये जी, तो इसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। हम जो सिमिलर टर्म्स हैं उनको एक साथ लिख लेते हैं। This is F square, this is F two F square, जो हमारी इसके साथ वाली टर्म है वो टू एफ स्क्वायर अपनी जगह पे, right, two F square cos theta, इसके ऊपर स्क्वायर नहीं है। So this term and this term, इन दोनों में एफ कॉमन है, राइट। तो जब दोनों में एफ कॉमन है तो हमने एफ यहाँ से जो है वो कॉमन निकाल लिया, एफ स्क्वायर, और अंदर क्या बचा, sine square theta plus cos square theta. And by trigonometry हमें पता है कि ये टर्म किसके बराबर होगी। कॉमन आ गया था एफ स्क्वायर और उसमें आ गया था sine square theta plus cos square theta. तो हमें पता है sine square theta plus cos square theta किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। तो जो हमारे पास स्क्वायर में, स्क्वायर रूट में बचा है उसको हम एक बार मेंशन कर लेते हैं यहाँ पे, F square plus two F square.
cos of theta plus F square, right, because sine square theta plus cos square theta 1 के बराबर है। दोनों तरफ हम स्क्वायर कर लेते हैं क्योंकि हमें थीटा जो है वो यहाँ पर चाहिए और आर की वैल्यू भी एफ के बराबर है, राइट। तो ये हो जाएगा एफ स्क्वायर, आर की वैल्यू एफ के बराबर है, तो ये हो गया हमारे पास F square is equals to root यहाँ पर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, राइट, रूट यहाँ पर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, F square plus two F square cos theta plus F square. So simply एक एफ स्क्वायर से एक एफ स्क्वायर गया, तो इधर बच गया zero, F square plus two F square cos of theta. यहाँ से कॉमन आ जाएगा हमारे पास एफ स्क्वायर, तो यहाँ पे बचेगा one plus two cos theta. अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे so it will be cos theta is equals to 1 उधर चला जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा, राइट, तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन टू। अब जब आप इसका एंगल निकालेंगे थीटा का, यानी कि cos inverse of minus zero point five, so you will get the answer of 120 degree and that is our answer. इसी सवाल को हम एक और मेथड से भी कर सकते हैं, तो इसको मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे मेथड नंबर 2, जो कि इससे ज़्यादा हमारा ये सवाल जो है वो शॉर्ट हो जाएगा। हम इसको और किस तरह कर सकते हैं, बाय यूजिंग कोसाइन लॉ, क्योंकि हमें दो Vectors गिवन है ना, तो जब भी दो Vectors गिवन होते हैं तो उसके लिए हम कोसाइन लॉ जो है वो यूज़ कर सकते हैं। कोसाइन लॉ स्टेट्स दैट जो भी आपका रिजल्टेंट है वो बराबर होगा किसके, F one square plus two F one F two cos theta plus F two का स्क्वायर, राइट। तो अब हम इसमें वैल्यूज पुट करते हैं, आर की जगह पे आ जाएगा F under root F square plus two F square, because दोनों के दोनों एफ ही हैं, cos of theta plus F square, right, सबके सब एफ हैं। सो दोनों तरफ हम स्क्वायर करेंगे तो एफ स्क्वायर बराबर हो जाएगा अंडर रूट यहाँ पर जो है वो हमारा सिंपली कैंसिल हो जाएगा, so it will be F square plus two F square cos of theta plus F square. एक एफ से एक एफ कैंसिल हो गया, हमारे पास यहाँ पे बचा zero, two F square cos of theta plus F square, right. यहाँ पर कॉमन आ जाएगा हमारे पास एफ स्क्वायर, तो ब्रैकेट में बचेगा two cos theta plus one.
सो ये यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, तो two cos theta plus one is equals to zero. तो कॉस थीटा हमारा बराबर हो जाएगा किसके, ये उधर जाएगा माइनस वन अपॉन टू, तो it will be minus zero point five. जब आप इसको कैलकुलेटर पर रख के सॉल्व करेंगे माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव को, तो आपको आंसर मिलेगा one twenty degree, and that is our answer one twenty degree.